हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my channel. मैं हूं सबिता और आप देख रहे हैं SABITA'S CREATIVITY AND LIFESTYLE। आज ना दोस्तों गार्डन का एक एरिया का मैं arrangement करूंगी।
यहाँ एक बड़ा सा स्टैंड था दोस्तों और वो टूट गया। बहुत जल्दी मेरा स्टैंड ख़राब हो गया, इसीलिए कल ही मैंने कबाड़ी को बुला के सारे दे दिए। तो इस एरिया को अभी हम ठीक करेंगे। एक एरिया दोस्तों ठीक करने के लिए देखिए मेरा गार्डन पूरा चारों तरफ कैसा फैला हुआ है। तो चलिए काम पे लग जाते हैं और arrangement करते हैं।
गार्डन में दोस्तों जितना भी काम करते हैं तो काम निकल ही आता है, और एक एरिया साफ करती हूँ तो दूसरा एरिया ख़राब हो जाता है। ऐसा आपका भी होता है क्या? ज़रूर बताना दोस्तों। जो भी एरिया को दोस्तों हम arrangement करते हैं तो वो एरिया को पहले सारे गमले को हटाना पड़ता है, फिर उसके बाद झाड़ू करके पूरा साफ सुथरा करके ही हम arrangement कर सकते हैं। पहले दोस्तों यहाँ जो बड़ा सा स्टैंड था उसके ऊपर मैं गमला सब अरेंज करती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता था और बहुत सुंदर भी लग रहा था। आप लोग भी दोस्तों बहुत तारीफ़ करते थे मेरे गार्डन को और बहुत सुंदर सुंदर कमेंट सब करते थे, तो दोस्तों मुझे मोटिवेशन मिलता था। लेकिन दोस्तों आजकल मुझे थोड़ा वीडियो बनाने में इतना ज़्यादा मन नहीं लग रहा है, क्योंकि दोस्तों आप लोगों का कमेंट और लाइक थोड़ा पहले से कम हो गया है। आप लोगों का कमेंट से ही दोस्तों मुझे बहुत वीडियो बनाने का मन होता है। आपकी कमेंट से, लाइक से दोस्तों मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है, इसीलिए आप ज़रूर लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों आप लोगों के साथ बात बात करते करते मेरा एरिया को पूरा मैंने साफ सुथरा नीट एंड क्लीन कर लिया। अभी दोस्तों प्लांट्स का arrangement करूंगी। देखिए दोस्तों ये वॉल के साइड में जो प्लांट्स सब है ये सब मेरा वाइन प्लांट्स है। मैं चाहती हूँ कि ये वॉल पर चढ़े और फ्लावरिंग करे, इसीलिए दोस्तों सारे वाइन प्लांट्स को वॉल के साइड पे ही मैंने रख लिया। फिर उसके बाद जितना भी मेरे पास रोज़ प्लांट्स है सारे को एक साथ रखूँगी, क्योंकि रोज़ प्लांट समर सीजन में दोस्तों बचाना रोज़ प्लांट्स को बहुत मुश्किल है और इसीलिए सारे प्लांट्स को केयर करके एक साथ ही रखूँगी। फिर ये देखिए, ये बड़ा सा बोगनविला, इसको मैं एक ट्रेलिस दे दूँगी सोच रही हूँ, लेकिन कभी भी दे दे नहीं पाती हूँ क्योंकि मेरे पास वो बम्बू नहीं है, इसीलिए उस इसको भी मैं वॉल के साइड पर, पर ही रखा है। और सारे गुलाब का जितना भी अनवांटेड घास था, वीड्स था, सबको साफ सुथरा करके कुड़ाई किया, फिर उसके बाद उसको अरेंज किया। जब भी दोस्तों गुलाब पे मैं काम करती हूँ, मेरे हाथ में ज़रूर कांटा चुभ जाता है। ग्लोव्स भी है दोस्तों, लेकिन मैं पहन के काम नहीं कर पाती हूँ। हमारे यहाँ दोस्तों बहुत गर्मी बढ़ गया है। यहाँ का टेम्परेचर जानते हैं 44 डिग्रीज, और इस ऐसे गर्मी में प्लांट्स को बचाना बहुत मुश्किल हो रहा है। मैं तो सुबह शावरिंग करती हूँ और शाम को पानी पूरा अच्छे से देती हूँ, तब मेरे प्लांट्स ऐसे दिख रहे हैं। गर्मी के लिए दोस्तों सुबह पाँच बजे से छः बजे तक वॉक करती हूँ, फिर उसके बाद गार्डन का काम ख़त्म कर लेती हूँ। मैंने दोस्तों बहुत सारा जिनिया सेपलिंग लगाया था और उसको भी थोड़ा बड़ा बड़ा हो गया है, उसको भी यहाँ लाके अरेंज किया है। एक घंटा काम करने से दोस्तों पूरा गर्मी से पसीना से पूरा नहा लिया। जब भी दोस्तों मैं वॉक के लिए ऊपर आती हूँ, साथ में ज़रूर एक टर्किश टॉवल हो या कॉटन का एक चुन्नी हो, ज़रूर लाती हूँ पसीना पोंछने के लिए। आप लोगों का एरिया में दोस्तों कैसा गर्मी है और कैसा लगता है और आप लोग कैसे गार्डन में काम करते हैं, ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना। सारे प्लांट्स को दोस्तों मैंने अरेंज कर लिया है। फिर बहुत सारे एरिया मेरे गार्डन पे है, वो सबको भी मुझे इस महीने ही अरेंज करना पड़ेगा। अगर दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video. Gardening करें, खुश रहें, बाय।